भव्य, शान्दार, विराण, विशार राम मंदिर को देखकर मुह से यही शब्द निकलते हैं राम मंदिर अभी पूरी तरह बना नहीं है पर उसका निर्माण कारे ही मन मोह लेता है पूर्व से पस्चिम तक 350 फीट तक फैले हुए उत्तर से दक्षिर तक लगभग 268 फीट चोड़े और 161 फीट की उचाई चूते राम मंदिर की सुन्दर्ता देखते ही बनती है लेकिन राम मंदिर सिर्फ सुन्दर ही नहीं बेहत शक्तिशाली भी है इतना शक्तिशाली की एक सो नहीं बलकी वो एक हजार साल तक टिका रहेगा पीडियां आएंगी, जाएंगी, सदियां बीच जाएंगी एक हजार साल तक राम मंदिर पर एक हरोच तक नहीं आएगी आंधी तुफान तो छोटी मुटी बात है सैलाब आ जाए या सुनामी धर्ती के अंदर उथल पुथल मत जाए राम मंदिर का बाल भी बाका नहीं होगा क्योंकि उसकी नीव इतनी मजबूत है कि कोई आपदा उसका कुछ भी नहीं बिगाड पाएगी आयाएटी से लेकर सेंट्रल बिल्डिंग रिसर्च इंस्टिटूट और नैशनल जियो फिजिकल रिसर्च इंस्टिटूट के विशच अग्यों ने राम मंदिर के धाचे को डिजाइन ही इस तरह से किया है भारत को सबसे कम से सबसे ज्यादा खतरनाक के करम में चार साइजमिक जोन में बाटा गया है शुरुवात होती है जोन टू से जहां भुकम पाने का खतरा सबसे कम है उसके बाल आते हैं जोन त्री, जोन पॉर और जोन पाइफ जोन त्री में भुकम के हलके से थोड़े तेज जटके आ सकते हैं अयद्धा शहर इसी जोन में आता है मगर राम मंदिर को जोन फोर के हिसाब से बनाया जा रहा है जहां भुकम पाने का खतरा काफिस ज़्यादा है यानि बड़े से बड़ा भुकम पा जाए राम मंदिर काँपेगा तक नहीं नीचे की और पूरा कॉंक्रीट भरा गया एक रॉक सा खड़ा है और चारो होर मंदिर के यहां पे वाल की घड़ी की गई है 14 मेटर की उंचा ही की है जो आठ मेटर नीचे है और 6 मेटर उपर है ऐसी वाल जो नदी का कितना भी बहा हो उसको तोड़ नहीं पाएगी भुकम पा होने के बावजूद भी यहां पे मंदिर के जो खंबे है उसका stability analyst दिया गया है और CBRN certificate दिया है कि 1000 साल के लिए वो ठिकेगा तो हम यकीन और डंके की चोड़ पे है कह सकते राम मंदिर में कुल 400 खंबे हैं जो मंदिर को भुकम के जटकों में एक पल के लिए भी डगमगाने नहीं देंगी राम मंदिर में ग्रेनाइट का भी इस्तिमाल किया जा रहा है जो कि बहुत मजबूत होता है ग्रेनाइट खराब नहीं होता और उसे पानी का रिस्टना भी मुश्किल है वो तेज से तेज दबाव सह लेता है इसी वज़े से उसकी गिंती दुनिया में निर्माण में इस्तिमाल होने वाले मजबूत मेटेरियल में होती है ऐसे शांदार और दमदार राम मंदिर में राम लला विराजेंगे 22 जन्वरी को उनकी प्राण प्रतिष्टा होगी और खुद ग्रहों के राजा सूरदेव उनका तिलक करेंगे अब टेए रूड के ने और अपने बैंगलॉर से हैःधराबाद से कुछ उनके डिजाइनर से सांटेस्ट हैं जो उनको इंको डिजाइन करा है सूर्य की किरण को वह एक पाइप के अंदर से मिरूर रिफ्लेक्शन को जो और एंगल देके लेकर आएंगे वो मेरर रिफ्लेक्शन हमारा गर्ब गरा के सेंटर के दर्वाजे पर रहेगा उससे वो राम रड़ा के आपके ललाट के उपर साल में एक बार कुछ मिन्टों के लिए दिखाई देगा राम नमने के दिन उसको सूरिती लगका नमा नमा राम मंदिर वास्तुकला का एक नायाब नमुना है पिछले करीब 500 साल में ऐसा निर्मान नहीं हुआ है और जब राम मंदिर बनकर पूरी तरह से तयार हो जाएगा तो उसकी मिसाल यूगो यूगो तक दी जाएगी